जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 का Political Science का सेट 4 करने वाले हैं। इसके पहले भी 3 सेट चैनल पे अपलोड है, तो उसको जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाली आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहला सवाल में आपसे पूछा गया है कि भारत में किस प्रकार की कार्यपालिका है। तो भारत में जो कार्यपालिका है वो संसदीय कार्यपालिका है। जर्मनी में सरकार का प्रधान कौन होता है? तो जर्मनी में जो सरकार का प्रधान होता है उसे हम चांसलर कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कि संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो संघीय मंत्री परिषद का जो अध्यक्ष होगा वो प्रधानमंत्री होगा। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा कौन हटा सकता है? तो राष्ट्रपति को जो हटाएगा वो संसद हटा सकता है। संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक शक्ति निहित होती है किसके पास? तो ये जो होता है मंत्री परिषद एवं प्रधानमंत्री के पास। नेक्स्ट होता है भारतीय कार्यपालिका का पॉकेट वीटो किसके पास होता है? तो ये होता है आपका राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट है राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों का मनोनीत किया जा सकता है? तो ये 12। अगला सवाल है कि भारतीय सैन्य बल का प्रधान कौन होता है? तो भारतीय सैन्य बल का जो प्रधान होता है वो राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट सवाल है आपका राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का जो सभापति होगा वो उपराष्ट्रपति होगा। ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि भारतीय प्रशासनिक सेवा तथा भारतीय पुलिस सेवा के लिए उम्मीदवारों का चयन कौन करता है? तो इसका जो उम्मीदवार का चयन करेगा संघ लोक सेवा आयोग करेगा। राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यों में लागू हो जाता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो अनुच्छेद 356 के तहत। राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु क्या है? तो ये हो जाएगा आपका 35 वर्ष, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आपका उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो उपराष्ट्रपति का जो कार्यकाल होगा वो 5 वर्षों का होगा। जापान में संसदीय प्रणाली है जिसमें राज्य का प्रमुख होता है कौन? तो ये हो जाएगा आपका सम्राट। नेक्स्ट है आपका संसदीय कार्यपालिका में मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो ये हो जाएगा आपका लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। भारत में राज्य स्तर पर कार्यपालिका में मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद और शामिल होते हैं। तो ये हो जाएगा राज्यपाल। नेक्स्ट है आपका भारत के प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका है? तो हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू का। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रपति और संसद के बीच सेतु का काम कौन करता है? तो राष्ट्रपति और संसद के बीच जो सेतु का काम करेगा वो करेगा आपका प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है? तो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के जो सदस्य होते हैं ये तीनों मिलकर करते हैं।
अगला सवाल है हमारा कि सरकार के अस्थायी कर्मचारी की सेवा के अंतर्गत कौन आते हैं? तो ये आते हैं आपका नागरिक सेवा। जनता सरकार के बीच कड़ी का कार्य कौन करेगा? तो जनता और सरकार के बीच जो कड़ी का कार्य करता है वो सरकारी अधिकारी करता है। नेक्स्ट है, अमेरिका में किस प्रकार की शासन व्यवस्था है? तो अमेरिका में जो शासन व्यवस्था है वो अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था है। श्रीलंका में संविधान का संशोधन करके अर्ध अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था कब लागू की गई थी? तो ये हुआ था 1978 में। ठीक है, इसको छोड़ दीजिए। नेक्स्ट आ रही ट्वेंटी फाइव में, कह रहा है राज्य मंत्री परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए आपका विधानसभा के कुल सदस्यों का पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए किया जाता है? तो भारत में जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है वो जो होता है वो पाँच वर्षों के लिए होता है। इटली में किस प्रकार की शासन व्यवस्था पाई जाती है? तो इटली में जो शासन व्यवस्था पाई जाती है वो संसदीय शासन व्यवस्था पाई जाती है। रूस में अर्ध अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था पाई जाती है, जिसमें देश का प्रधान कौन होगा? तो इसमें जो देश का जो प्रधान होता है वो राष्ट्रपति होता है। अगला सवाल है कि अध्यक्षात्मक जो शासन व्यवस्था होती है, देश और सरकार का प्रधान कौन होगा? तो उसमें देश और सरकार सरकार का प्रधान जो होगा वो राष्ट्रपति होगा। अर्ध अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में किन किन देशों में पाई जाती है? तो ये जो पाया जाता है रूस में, फ्रांस में और श्रीलंका में, यानी इनमें से सभी। भारत में देश का औपचारिक प्रधान कौन होता है? भारत में देश का जो औपचारिक प्रधान होगा वो राष्ट्रपति होगा। भारत में गण राज्य के शासन केंद्र का प्रतिनिधि प्रतिनिधि किसे कहा गया है? ये कहा गया है राज्यपाल को। राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होती है, जिसका प्रधान कौन होता है? इसका प्रधान होता है प्रधानमंत्री। किसने प्रधानमंत्री के पद को सरकार के केंद्रीय धुरी से संज्ञा दी है? तो ये दिया है जवाहरलाल नेहरू ने। अगला सवाल है हमारा, राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य में राज्यपाल की जो नियुक्ति करेगा वो राष्ट्रपति करेगा। संविधान निर्माता किस प्रकार की कार्यपालिका चाहते थे? तो संविधान निर्माता जो कार्यपालिका चाहते थे वो चाहते थे शक्तिशाली कार्यपालिका। लोकसभा में किसी भी दल के पास बहुमत ना होने की स्थिति में विभिन्न राजनीतिक दल क्या करते हैं? तो ये जो करते हैं वे एक गठबंधन बनाते हैं जिसके पास सदन में बहुमत होता है, यानी सब मिल करके एक गठबंधन बना लेते हैं। यदि प्रधानमंत्री लोकसभा में बहुमत का समर्थन खो देते हैं तो क्या होता है? तो क्या होगा? तो चलिए इसके देखते हैं और भी ऑप्शंस।
वो त्यागपत्र दे देते हैं। हाँ, जब वो बहुमत खो देंगे तो वो त्यागपत्र दे देंगे। कार्यपालिका का अर्थ क्या है? तो कार्यपालिका का जो अर्थ होता है वो होता है कानूनों को लागू करना। ठीक है, नेक्स्ट है राष्ट्रपति की शक्तियाँ कौन कौन सी होती है? तो कार्यकारी, विधायिका, कानूनी, इनमें से सभी हो जाएगा राइट आंसर। आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए।